तो राजस्थान के जयपुर में बीजेपी सांसद डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा ने मनाही के बाद भी आमागढ़ किले पर झंडा फहराया है। वह आमागढ़ किले में पूजा करना चाहते थे, लेकिन पुलिस ने एहतियात बरतते हुए पहले ही वहाँ जाने पर रोक लगा दी थी। आमागढ़ किले पर झंडा फहराने का मामला तूल पकड़ता जा रहा है। कांग्रेस विधायक रामकृष्ण मीणा ने अपने कथित तौर पर आमागढ़ किले पर भगवा झंडा फाड़ दिया था और जिसके बाद किरोड़ी लाल मीणा ने समाज का झंडा आमागढ़ किले पर फहरा दिया। पुलिस किरोड़ी लाल मीणा को रोक पाती, इससे पहले उन्होंने मनाही के बावजूद वहाँ झंडा फहरा दिया। पुलिस ने इस घटना के बाद उन्हें हिरासत में ले लिया, जबकि बीजेपी सांसद का दावा है कि उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। उन्होंने ट्वीट कर झंडा फहराने का वीडियो साझा किया और लिखा, मुझे आमागढ़ फोर्ट से गिरफ्तार कर लिया गया। बताते चले कि राजस्थान में मीणाओं का एक वर्ग आरएसएस सहित हिंदू संगठनों के साथ संघर्ष कर रहा है और दावा कर रहा है कि मीणाओं की एक अलग पहचान है और वे हिंदू नहीं हैं। मीणा समुदाय के नेता और विधायक रामकृष्ण मीणा द्वारा कुछ दिन पहले आमागढ़ किले में कथित तौर पर भगवा झंडा फाड़ने के बाद विवाद खड़ा हो गया था। तल्ख माहौल को देखते हुए पुलिस ने निषेधाज्ञा जारी कर लोगों से आमागढ़ किले का दौरा नहीं करने को कहा, लेकिन इसके बावजूद आज भाजपा के राज्यसभा सांसद डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा पुलिस को चकमा देते हुए किले तक पहुँचने में कामयाब रहे और पुलिस द्वारा एहतियातन हिरासत में लेने से पहले किले पर उन्होंने झंडा फहरा दिया। इसके साथ साथ उधर वसुंधरा राजे ने ट्वीट कर कांग्रेस पर निशाना साधा। उन्होंने लिखा, आमागढ़ किले के मामले में धर्म के नाम पर राजनीति कर रही कांग्रेस को करारा जवाब देने वाले डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा जी की गिरफ्तारी निंदनीय है। डॉक्टर मीणा को तुरंत रिहा किया जाए। राजस्थान के जोधपुर में आरएएस भर्ती परीक्षा 2018 के इंटरव्यू में घूस का मामला सुर्खियाँ पकड़ता जा रहा है। इस मामले की जाँच कर रहे एंटी करप्शन ब्यूरो ने तीन दिन पहले ही बाड़मेर के कल्याणपुर से तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया। अब जाँच की सुई जोधपुर के निर्वर्तमान जिला प्रमुख चौधरी साहब के आसपास घूम रहे। बाड़मेर के हरीश सारण को सत्तर अंक से ज्यादा दिलाने के लिए बीस लाख रुपए रिश्वत लेने के लिए इस मामले में कुछ सुराग एसीबी के हाथ लगे। एसीबी के एडिशनल एसपी भोपाल सिंह लखावत ने बताया है कि आरोपी किसनाराम ने निवर्तमान जिला प्रमुख पूनाराम चौधरी से संपर्क किया था और इस भर्ती के दौरान दोनों में संपर्क लगातार बना रहा। पिछले दो दिन से पूनाराम का मोबाइल बंद है। उन्होंने बताया कि पूनाराम से पूछताछ और जाँच के बाद ही पूरी स्थिति जो है वो स्पष्ट हो पाएगी। गौरतलब है कि बाड़मेर में निजी स्कूल के संचालक ठाकराराम पनवाड़ा सरकारी स्कूल के प्रिंसिपल जोगाराम के मार्फत जोधपुर निवासी किसनाराम को 20 लाख रुपए रिश्वत दिए थे। ठाकरा ठाकराराम भतीजे हरीश चौधरी को आरएएस इंटरव्यू में सत्तर अंक से ज्यादा दिलाने थे, जिसके लिए किसनाराम ने जोधपुर के निवर्तमान जिला प्रमुख पूनाराम चौधरी से संपर्क किया। इसको लेकर दोनों के बीच सोशल साइट पर चैट भी हुई थी। एसीबी ने किसनाराम से पूछताछ के दौरान मोबाइल की जांच की तो यह खुलासा हुआ कि पूनाराम से भी चैट हुई है, लेकिन एसीबी ने जिला प्रमुख से संपर्क करने का प्रयास किया तो पिछले दो दिन से उनका मोबाइल स्विच ऑफ बता दिया गया। जानकारी के अनुसार किसनाराम जिस स्कूल में कार्यरत हैं वह आरएसएस से संबंधित है। वहीं पूनाराम चौधरी भारतीय जनता पार्टी का नेता है। दोनों के बीच काफी नजदीकियां हैं। इसको लेकर एसीबी हर एंगल से पड़ताल के लिए निवर्तमान जिला प्रमुख से पूछताछ भी करेगी। जोधपुर एसीबी ने पकड़े गए तीनों आरोपियों को दो दिन की रिमांड पूरी होने के बाद कोर्ट में पेश किया, जहां कोर्ट ने जेल में भेजने का आदेश दे दिया। बताते चले कि उनतीस जुलाई को ठकराराम जोगाराम से लगभग 19 लाख रुपए लेकर बरामद किए गए थे उसके पास से। तो आपको बताते चले, आरएएस भर्ती परीक्षा में लगातार दिन प्रतिदिन नए खुलासे होते जा रहे हैं और सूबे की सरकार जो है वो विपक्ष के अब निशाने पर आ चुकी है। सीधे तौर पर विपक्ष का कहना है कि आरएसए आरएएस भर्ती मामले में धोखाधड़ी और धांधली की गई है। बीजेपी नेता से जो तार थे वो इंटरव्यू में जो शख्स मौजूद थे, अधिकारी जो मौजूद थे, उनसे जुड़े हुए पाए गए हैं और बीजेपी सांसद ने सीधे तौर पर अपने लोगों की यहाँ पर आरएएस भर्ती परीक्षा में नंबर बढ़वाए और उनको उत्तीर्ण करवाया, जिसकी वजह से अब विपक्ष सूबे की सरकार पर हमलावर है। तो राजस्थान के कई जिलों में हो रही भारी बारिश से बाढ़ जैसे हालात पैदा होने लगे हैं। सोमवार को ही भारी बारिश के कारण बारां जिले के छिपा बरोद पुलिस थाने में पानी घुस गया। थाने में पानी करीब घुटनों तक भर गया। तस्वीरों में देखा जा सकता है कि बाहर खड़ी बाइक, ऑफिस और लॉकर में खड़े कैदी पानी में खड़े नजर आ रहे हैं। वहीं पुलिस वाले ऐसी स्थिति में काम करने को मजबूर हैं। वहीं राजस्थान के कई इलाकों में आज भी भारी बारिश होने की संभावना है। करौली के सपोटरा इलाके में भारी बारिश के कारण एक मकान की दीवार गिर जाने से बाप बेटे की मौत हो गई और एक बच्ची पानी में डूब गई है। वहीं इससे सटे भरतपुर जिले में दीवार गिरने से उसके पास बैठी महिला की मौत हो गई। बूंदी में भी एक मकान ढह जाने से मासूम बच्चे की मौत हो गई और उसके माता-पिता गंभीर रूप से घायल हो गए। जबरदस्त बारिश के कारण ओवरफ्लो हुए काली सिल बांध पर तीन दशमलव लगभग तीन फीट के आसपास चादर जो थी वो चल रही थी और हालात देखकर प्रशासन की सांसें फूलने लग गई। वहीं आज भी बारिश की संभावना है। हर साल आईएमडी दक्षिण पश्चिम मानसून के बचे माहों अगस्त और सितंबर के लिए पूर्वानुमान जारी करता है। विभाग ने अब माहवार पूर्वानुमान जारी करना भी शुरू कर दिया है। अगस्त में पूरे देश में औसत वर्षा सामान्य होने की संभावना है। उन्नीस सौ इकसठ और दो हज़ार दस की गणना के आधार पर इस माह पूरे देश में अगस्त की वर्षा का एलपीएस जो है वो लगभग दो दो सौ अट्ठावन दशमलव एक मिमी यानी कि दस इंच के आसपास रहेगा।